नमस्कार मेरे सारे दोस्तों को, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। National Council for Teacher Education Department की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, जिसके बारे में मैं आज आपको जानकारी दूंगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि IIT Varanasi की तरफ से भी वैकेंसी निकाली गई है। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा उस वीडियो का, आप इस वीडियो के बाद उस वीडियो को भी देख सकते हैं। चलिए मैं आगे आपको इस वैकेंसी के बारे में बताता हूं। पहले देखते हैं इसकी इंपॉर्टेंट डेट। ये जो वैकेंसी है ये पब्लिश हुई थी 20 अगस्त 2020 को और इस वैकेंसी को अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो है 19 सितंबर 2020 की। आगे मैं आपको बताता हूँ एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। तो जो भी जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर ग्रेड सी की पोस्ट पे अप्लाई करेंगे उनको बारह सौ पचास रुपये की एप्लीकेशन फ़ीस जमा करानी होगी और जो अदर पोस्टों पे यही कैटेगरी के कैंडिडेट अप्लाई करेंगे तो उनको हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ीस जमा करानी होगी। और एससी, एसटी और पीएच और ऑल कैटेगरी की जो फीमेल कैंडिडेट है उनको कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस जमा नहीं करानी है। आपको जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है वो online debit card, credit card या नेट बैंकिंग के माध्यम से आपको जमा करानी होगी। आगे मैं आपको बताता हूँ पोस्ट के बारे में। देखते हैं पहली पोस्ट। पहली जो इसके अंदर पोस्ट है वो है डाटा एंट्री ऑपरेटर की। इस पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए आपने बारहवीं क्लास पास कर रखी होनी चाहिए और साथ ही में आपको पंद्रह हज़ार की डिप्रेशन पर आवर आने चाहिए कंप्यूटर के ऊपर, तब आप एलिजिबल रहेंगे डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए। अगली जो पोस्ट है वो है लोअर डिवीजन क्लर्क की। तो इस पोस्ट पे भी अप्लाई करने के लिए आपने बारहवीं क्लास पास कर रखी होनी चाहिए और साथ ही में आपको इंग्लिश टाइपिंग पैंतीस वर्ड पर मिनट की और हिंदी टाइपिंग तीस वर्ड पर मिनट की कंप्यूटर के ऊपर आनी चाहिए, तब आप एलिजिबल रहेंगे लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए। और भी कई पोस्टों पे इसके अंदर वैकेंसी निकाली गई है, तो आप उसके लिए आप इसकी notification पीडीएफ को रीड कर सकते हैं। notification पीडीएफ का जो लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। आगे एज लिमिट के बारे में बताता हूँ। जो भी कैंडिडेट असिस्टेंट की पोस्ट पे अप्लाई करेंगे तो उनकी उम्र बीस से सत्ताईस साल के बीच की होनी चाहिए और डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट पे अप्लाई करेंगे तो अट्ठारह से पच्चीस साल के बीच की आपकी उम्र होनी चाहिए। और स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और ग्रेड डी और लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट पर अप्लाई करेंगे तो अट्ठारह साल से सत्ताईस साल के बीच के जो भी कैंडिडेट है वो इस पोस्ट पे अप्लाई कर सकेंगे सकते हैं। आगे मैं आपको पे स्केल के बारे में बताता हूँ। जो भी कैंडिडेट असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर ग्रेड सी की पोस्ट पे अप्लाई करेंगे उनका जो पे स्केल रहेगा वो पैंतीस पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ के बीच का रहेगा। और जो स्टेनोग्राफर ग्रेड डी और डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट पे अप्लाई करेंगे उनका पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ के बीच का रहेगा। और जो लोअर डिवीजन क्लर्क की पोस्ट पे अप्लाई करेंगे उनका उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ के बीच का पे स्केल रहेगा। और आगे बात करते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की, तो आप देख सकते हैं इसके अंदर टोटल जो नंबर ऑफ वैकेंसी निकाली गई है अट्ठारह पोस्टों पे इसके अंदर वैकेंसी निकाली गई है। और आगे बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो इसके अंदर आपका जो सिलेक्शन सिलेक्शन होगा वो रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट के बेस के ऊपर होगा, तो उसके लिए आप इसकी notification को रीड कर सकते हैं।
आगे मैं आपको बताता हूँ इस वैकेंसी को अप्लाई कैसे करना है। इस वैकेंसी को आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए फर्स्ट आपको रजिस्ट्रेशन करना है एंड रजिस्ट्रेशन करने के बाद इस वैकेंसी को लॉगिन करके आपको अप्लाई करना है। तो रजिस्ट्रेशन का और लॉगिन का जो लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ पर जाके आप रजिस्ट्रेशन करके और लॉगिन करके इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। और notification जो है इस वैकेंसी की वो भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहाँ पर जाके उसको डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। तो अभी तो फिलहाल यही था इस वैकेंसी में बताने के लिए। अगर इस वैकेंसी से रिलेटेड आपका कोई question या डाउट है तो आप मुझसे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। और ऐसे ही वैकेंसी की डिटेल टाइम टू टाइम जानने के लिए इस चैनल को Subscribe करें। Thank you so much.